हेलो फ्रेंड्स आज हम फैब्रिक पैंटिंग की क्लास 4 में एक न्यूं डिजाइन बनाने जा रहे हैं ये मैंने ड्राइंग बनाई है उसके लिए और तू टाइप्स के फ्लार बनाई हैं, बर्ड बनाई हैं और साथ में लीज़ बनाई हैं राउंड और साथ में यह फ्लैट नंबर ब्रश है टू मिक्स कर लेंगे आप राउंड ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं टू नंबर क्योंकि यह बहुत ही स्मॉल फ्लाइर्स हैं अब मैं इस पिंक कलर को जो मैंने मिक्स करके बनाया है वाइट और रेड को किसी भी कलर का हमने एक जा दो टून जितना भी टून लाइट बनाना है तो हम उस हिसाब से उस कलर की मात्रा कम करते रहेंगे और वाइट की मात्रा बढ़ाते जाएंगे मिक्स कर देंगे तो आपको as usual कलर मिल जाएगा अब मैंने पिंक से यह सारी पैटल्स फिल्स कर रही यह सारी मैं करूंगी फिल्स फ्लार के साइज को अपने हिसाब से आप अपनी पेंटिंग के हिसाब से बड़ा चोटा बना सकते हैं अगर फ्लार बड़ा होगा तो उसके पैटल्स बड़े होंगी और लीव्स भी बड़ी होंगी उस डिजाइन की अब मैंने रेड उठाया है सेंटर में जो मैंने पैटल्स का डिजाइन दिया था उस पे रेड लगाया है आप लाइनी बर्स से तू नमर ब्रश उठा लीज बहुत ही हलके हाथों से ब्रश आपने चलाना है जब भी आपने फैब्रिक पेंटिंग करनी और कलर को थीन रखना है अब मैंने रेड उठाया है उसी ब्रश में और बाहर की जो पैटल्स है उसको मैंने रेड से फिल किया है वाइड से में हलका हलका एक साइड से थोड़ी थिक आउट लाइन क्रियेट करूंगी यह दिखें इससे आपको फोल्डर लीफ के जैसा एफेक्ट मिलेगा अब सेकिंड बला जो फ्लार है उसका डिजाइन अलग है तो वो मैं ब्लू कलर से करूंगी पहले आउटलाइनिंग करके इसी ब्रश से ही मैं हलकी हलकी सी शेडिंग दूंगी प्लू से और उपर की तरफ मैं इसी ब्रश में बिना वाश के ब्रश को वाइट कलर से मिक्सिंग कर दूंगी यहाँ पर मैंने मिक्सिंग करी है वाइट से उपर की तरह वाइट लगा दिया है नेक्स्ट फ्लार भी मैंने रेडी कर लिया है अब मैं दोनों बर्ड रेडी करूंगी एक बर्ड मैं ब्लू से करूंगी दूसरा रेड साइड कलर से करूंगी यह मैंने लाइट बना लिया है ब्लू का दो टून लाइट है यह ब्लू डाक उठाया है और सेंटर में हलके हातों से हलकी से मिक्सिंग कर दी है इसकी दूसरा पिंक कलर भी है उसमें पिंक फिल करेंगे और दूसरी साइड पे रेड लगा देंगे यहाँ पर रेड लगा दिया वान साइड पर मैंने अब वाइड कलर उठाएंगे तू नंबर ब्रश में रहल के हाथों से आउट लैनिंग करते हुए यह बड को बनाएंगे हम इसके बाद मैं लीव का सैब गरीन कलर से फिलिंग दूँगी और साथ में येलो कलर भी उठाओंगी एक साइड लीव की सैब गरीन से फिल करेंगे दूसरी साइड येलो से से सेंटर में हलकी से मिक्सिंग कर देंगे बहुत प्यारा लीव बनता है ये बहुत स्मॉल लीव हैं आप अपने हिसाब से इसको बड़ा चोटा कर सकते हैं एक साइड मैंने येलो से फिल कर दी है ये दिखें सभी लीव पर ऐसा ही करेंगे वान साइड सैब गरीन वान साइड येलो हलकी से मिक्सिंग देते हुए कम्प्रीट करेंगे लीव को ये करेंग से हलकी ऑउटलाइनिंग दी अहलो नीचे सेंटर में हलका सा रॉंट सारे लीव कर ली दिया हैं एलो पर फ्लाइक कलर से हलकी हलकी वान साइड आउपलाइनिग करने के लिए हई हलके हाथों से देनी हैं, बड के भी ऐसे ही करेंगे हम और लीव्स के भी ऐसे ही करेंगे यह हम ने फॉल्डीड बनाया था वहां पर ब्लैक से आॉटलाइनिंग और यह लीव को हम करें हैं ह Should, साइट में ब्लैक का एफ्ट देह कर और दूसरी साइड पर वाइट उठाएंगे वाइट से करेंगे दूसरी साइड को जहाँ पर लाइट हो रहा है वाइट उसको हम अगेन रिपीट कर देंगे यह मैंने डंडियां भी ग्रीन से बना ली है मेरी वीडियो को लाइक चूर किया किजिए फ्रेंड्स और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल जिन्होंने नहीं किया है न्यू न्यू डिजाइन आपके लिए लाती रहूंगी फैब्रिक पेंटिंग में यह देखे बहुत ही अच्छे से डिजाइन बना अब थोड़ा सा वर्क रह गया है यह जो हम सेंटर में फ्लार के ब्लैक डाला था हमने कलर उसके उपर येलो डॉटिंग पैनल बनाएंग कि यह देखे हमके आतों से करेंगे और यह बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है हलका उपर ब्लैक पी कर देंगे कि बहुत ही प्यारा डिजाइन रेडी हुआ है आप किसी भी स्मॉल प्रोजेक्ट पे बना सकते हैं अपने साइज के पेंटिंग के साइस के हिसाब से इसको बड़ा चोटा कर सकते हैं डिजाइन को यह ब्लैक से मैंने फिल कर दिया है यह देखें बहुत ही प्यारा बना है यह डिजाइन थैंक्स पर वाचिंग